पौधे लगाना तो आसान है लेकिन उनकी देखभाल करना बहुत मुश्किल लेकिन हनुमानगड के लाधू सिंग भाटी ने ना सिर्फ पौध हरोपन किया बलकि उनकी अच्छे से देखभाल भी की साल 2015 में शुद्ध पर्यावरण के लिए पेड़ पौधों के महर्प को समझा उसके बाद तालवाड जील में 2015 में माना पुत्थान सेवा समीती नाम से संस्था बनाया कुछ सदस्यों के साथ मिलकर पौधार उपन करना शुरू किया ये सिलसला आज भी जारी है तानो तान सेवा समीती की स्ताफना विश्व महिला दिवर्ष्ट 2015 में कुछ युवासाथियों के दवारा ये चोटा सा मुहिम शुरू की थी उसके बाद में हमने तलवाडा जील के साथ विगा की कल्यान भूमिये उसमें पौधार उपन किया तलवाडा से टीबी रोड प अब अमारी दोनों जेगे तलवाडा रनमानड जंग्सिन में पौधार उपन कारीकरम दिरंतर चल रहे हैं महस छे सालों में ही लादू सिंग अपनी संस्था के सदर्शयों और चंसहियों के साथ सडक किनारे और सरकारी कार्यलों में 10,000 पौधे लगा चुके हैं करीब साड़े साथ हजार पौधे अब तक छायादार पेड़ बन चुके हैं, हलाकि ये काम आसान नहीं था, लेकिन जिद और जुनून के आगे कोई काम असंभव भी तो नहीं होता अब तक हमने 4500 पोदे जो आज वरक्त के रूप ले रखे हैं, वो खड़े हैं, जित्ते भी आज तक हम पोदे लगाते हैं, में ट्रीगार्ड पोदार पन किया जाता है, वो ट्रीगार्ड है, वो सभी जन सयोग से एक्तरित होते हैं, जो जागरूप लोग है, वो अपने अदू सिंग भाटी के मुताबिक वो किसी काम से रामदेवरा से जोतपुर और सिरोही होते हुए एहमदबाद जा रहे थे, सड़क के दोनों किनारों पर पेड़ ही पेड़ लगे थे, ये देख कर उन्होंने तै किया कि वो भी अपने शेत्र को हरा भरा करेंगे, बस तब अदू सिंग भाटी ने तालवाडा जील कजबे के बंजर कल्यार भूमी को भी आबाद कर दिया है, इस कल्यार भूमी को सवारने के लिए वह जनसोयोग से हर साल तेड़ लाख रुपे खर्चा करते हैं, उनकी परियावरन मुहीम का हिस्सा राजनेता से लेकर जिला कलेक् और एसपी तक बन चुके हैं, वाके लादू सिंग परियावरन के सच्चे पहरदार हैं, विश्वास भटेजा, ETV भारत, हनुमानगर